हेलो प्रेंट, स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल बीर बिल्ड हाउस इंजिनिंग में एक और नए वीडियो लेक्चेर साथ आज के वीडियो में हम बात करने वाले किचन का साइस कितना होना चाहिए सबसे पहले आप ये समाज लेजे एक मकान में किचन बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है और अगर जो लोग बास्तू मानते तो इसे हम आगने कोन में ही किचन देते हैं जो लोग बास्तू नहीं मानते तो वो अपने सुविधा के अनुसार कहीं भी दे सकते हैं पिर आपकी जो प्लानिंग जहां पर सुटेवल हो किचन जो है आपका एल सेप का हो सकता है यू सेप का हो सकता आइसलेंड जो की ज़्यादा यूज होते हैं इसके अलावा भी और बहुत सारे टाइप्स होते हैं बट इनमे एल सेप, यू सेप या फिर आइसलेंड बहुत जगे यूज करते हैं बात करेंगे प्लेटफॉर्म विट की कितनी चोड़ाई होती है एक प्लेटफॉर्म की किचन में जहां पर रखकर आप खाना बनाते हैं, काटते हैं, सबजीयां वगेरा तो इसकी जो विट है वो होती है, आपकी 2 फिट और जो हाईट है, इसे हम लगभग 2 फिट से 3 फिट तक लेते हैं, और अगर इसे हम एक स्टेंडर्ट कहें तो ये 32 से 34 इंच तक हम इसे लेते हैं इसकी हाईट जो safe है, L safe की अगर मैं बात करूँ तो इसका जो size है आप किस हिसाब से measure करेंगे, क्या-क्या चीजों की ज़रूरत रहती, इसमें एक sink रहेगा आपका, grinders आएंगे, mixer आएंगे, microwave रहेगा, butter purification के लिए आपका arrow अगेरा आप इसमें लगाते हैं, use करते हैं, तो ये कुछ आप के तरीके हो गएं, जो आप use करेंगे इसमें, और जो आपके कुछ सामान है, जिनको आप रखेंगे, और ये आपकी requirement है, standard size की बात करें हम kitchen की, तो 8 by 10 का size जो होता है, वो standard होता है, जिसमें 2 व्यक्ति आराम से काम कर सकते हैं kitchen में, अब देखिए, यहाँ पर जो 8 by 10, जिसम 2 feet जो है आपका, आप इसमें देखेंगे कि मैंने बताया width हो गई, उसके बाद आपको 6 feet free मिल जाएगा, जिसमें आप 2 व्यक्ति आसानी से वहाँ पर kitchen में work कर सकते हैं, इसे साब से आपका size 8 by 10 का एक अच्छा और perfect size माना जाएगा, इसे आप 8 by 12 का बना सकते हैं, अगर आ मैं बात करूँ कि minimum size क्या होगा, जो required है, कम से कम size की, तो आपका kitchen जो है, 5 feet by 7 feet से कम नहीं होना चाहिए, kitchen का आप जब भी size ले रहे हैं, तो ये याद रखें, 5 feet by 7 feet से कम नहीं होना चाहिए, इसमें आपका 5 feet जो है, वो width में रहेगा, जिसमें से 2 feet आपका platform जो है, उसकी width जाएगी, आपके पास बचेगा 3 feet जिसमें आप जाना आना और अपने काम कर सकते हैं, और 7 feet जो रहेगी, उसकी length रहेगी, जिसमें आपके जो मैंने बताया, अभी sink, grinders, mixer, microwaves बगेरा, RO, ये सारी चीज़ें आपकी वहाँ पर आ जाएगी, तो कम से कम, ये size 5 feet by 7 feet जो use करत हैं, ये हमारे apartments में, flats में, ये size आपका ज्यादा तर use होता है, अब आगे अगर हम बात करेंगे, तो इसका आप अगर ले रहें, तो standard size आपको 8 by 10 का लीजे, आप जो की ज्यादा बहतर है, या फिर इसमें आप 7 feet by 9 feet लीजे, इससे कम करना ज्यादा ठीक नहीं होता, और हैं, तो subscribe करके विल आइकन प्रेस करना ना भूले, मिलते नेक्ट वीडियो में किसे अने topic के साहाँ, तब तक के लिए thank you